जैसे मान लीजिए अपना एक जैकेट आपने एक ड्राई क्लीनर को ड्राई क्लीन होने के लिए दिया और वो ड्राई क्लीनर आपका वो जैकेट गायब कर देता है, तो कौन सा ऑफेंस उसने कमिट किया इन तीनों में से? Is it theft, is it misappropriation, is it breach of trust, या तीनों नहीं है? अच्छा, मान लीजिए कि मैंने जब अपना जैकेट ड्राई क्लीनर को ड्राई क्लीन होने के लिए दिया, उस जैकेट के अंदर एक गोल्ड रिंग, उसके एक पॉकेट में एक गोल्ड रिंग थी जिसकी जानकारी मुझे याद नहीं था कि उसमें गोल्ड रिंग रखी हुई है। मैंने ड्राई क्लीनर को वो जैकेट ड्राई क्लीन होने दी, उसने पॉकेट चेक करे, उसको वो रिंग मिल गई, उसने वो रिंग बेच दी, जैकेट मेरा ड्राई क्लीन करके मुझे वापस कर दिया। अब इस रिंग के लिए कौन सा ऑफेंस कमिट किया इस व्यक्ति ने, इस ड्राई क्लीनर ने? इसी तरीके का एक क्वेश्चन कई बार आया है प्रीलिम्स में, जिसमें यह कहा जाता है, ए-, एक, एक ओल्ड लेडी होती है जो एक टिकट की काउंटर के बाहर टिकट लेने के लिए लाइन में लगी है। वो ओल्ड लेडी कुछ पैसे अपने आगे लगे हुए एक लड़का जो कि लाइन में थोड़ा सा आगे लगा हुआ था उसको दे देती है, साइड में खड़ा था उसको पैसे दे देती है to purchase a ticket for her. जैसे ये लेडी उस लड़के के हाथ में पैसे देती है, वो लड़का पैसे लेके भाग जाता है। ये कौन सा ऑफेंस है? सो, uh, आईपीसी जो हम पढ़ेंगे, जरा मैं आपको एक चीज बता दूं कि आज की जो क्लास है, uh, इसमें जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं ना, वो बहुत, uh, वैसा ट्रेडिशनल इंट्रो क्लास आईपीसी की नहीं है जैसी अभी तक आपने देखी है। फ्री कंटेंट वाला जो बैच है जिसमें क्लास कंडक्ट हो रही है, इसमें लाइव क्लासेस में ऑलरेडी आईपीसी के कुछ लेक्चर्स और भी हैं, अ, जिसमें आपने देखा होगा एलिमेंट्स ऑफ क्राइम की बात हुई है, स्टेजेस ऑफ क्राइम की बात हुई है। आज मैं वो वहां से स्टार्ट नहीं करूंगा, because first of all I want to make you understand कि आईपीसी को पढ़ने के लिए एक अलग नजरिया चाहिए आपको। मतलब ये बड़ा ही ऐसा सब्जेक्ट है जो, uh, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स पढ़ लेते हैं कॉलेजेस के स्टार्टिंग के सेमेस्टर में ही, और, uh, मेरे ख्याल आप में से भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी आईपीसी <clears throat> पढ़ा हुआ है। तो आज मैं कुछ ऐसे टॉपिक, कुछ ऐसी चीजें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं जो बहुत ही कॉमन है, टॉपिक बड़े कॉमन है वो, लेकिन उसको एक अलग नजरिए से पढ़ने की हमें जरूरत है। uh, हम डिस्कस करेंगे आज ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी के कुछ ऑफेंसेस, स्टार्टिंग विद थेफ्ट। आज बेसिकली थेफ्ट, मिसअप्रोप्रिएशन और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट पे मैं डिस्कस करूंगा, और बहुत वैसा एक एक एसेंशियल और सारे इलस्ट्रेशन डिटेल में बहुत ज्यादा नहीं करूंगा। मैं आज एक कंपैरेटिव स्टडी आपको कराना चाहता हूं between theft, misappropriation and breach of trust. आपने देखा होगा पिछले कुछ टाइम से ट्रेंड चल रहा है Judiciary के प्रीलिम्स एग्जाम्स में भी कि फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, एप्लीकेशन बेस्ड, एक सेट ऑफ फैक्ट आपको दिया रहता है and you have to determine कौन सा ऑफेंस कमिट हुआ है।
उस तरीके के सवाल मेंस में भी पूछे जाते हैं, एक सेट ऑफ फैक्ट दे देते हैं, आपसे पूछते हैं कौन सा ऑफेंस हुआ है इसमें, आप बताइए। ऐसे सवालों के जवाब देने के लिए दो तरीके हैं, ऐसे स्पेशली एमसीक्यूज को तैयार करने के। एक तो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की किताब मार्केट में अवेलेबल है उसमें से क्वेश्चन के आंसर याद कर लीजिए, इसका तो बी होता है। ये वाला एक ट्रेंड भी मैंने स्टूडेंट्स में देखा है कि जब पूछा जाए कि इसका आंसर बी क्यों है तो कहते हैं सर इसका तो बी होता है। या फिर एक तरीका ये है कि उन ऑफेंस को कॉन्सेप्चुअली हम इतने अच्छे से समझ लें, उनके बीच के डिस्टिंक्शन को इतने अच्छे से समझ लें कि ऐसा कोई भी नया फैक्ट भी हमारे सामने आए, so we are in a position to determine कि ये कौन सा पर्टिकुलर ऑफेंस कमिट हुआ है उस पर्टिकुलर केस में। तो आज तो हम कोशिश करेंगे वो दूसरे वाले अप्रोच की, जिसमें हम इन टॉपिक्स को अच्छे से समझ लें कंपैरेटिव स्टडी के थ्रू कि किस पर्टिकुलर केस में कौन सा ऑफेंस कमिट होता है। तो आज हम लोग वो ही करने वाले हैं, ठीक है। सो वो एक कंपैरेटिव स्टडी मैं आपको कराऊंगा तीन ऑफेंसेस के बीच, offence of theft, criminal misappropriation या डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन, और तीसरा होगा breach of trust, criminal breach of trust. इन तीन ऑफेंसेस के बीच के डिस्टिंक्शन को देखेंगे। अ, जैसे एक दो एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, आप क्योंकि एक, अ, मैं ऐसा मानता हूं, समझ रहा हूं कि आप थोड़ा बहुत, आप में से काफी स्टूडेंट्स हैं जो इन चीजों को पढ़ चुके होंगे पहले। सो मुझे बताइएगा ये कौन से ऑफेंस होंगे। जैसे मान लीजिए अपना एक जैकेट आपने एक ड्राई क्लीनर को ड्राई क्लीन होने के लिए दिया और वो ड्राई क्लीनर आपका वो जैकेट गायब कर देता है, तो कौन सा ऑफेंस उसने कमिट किया इन तीनों में से? Is it theft, is it misappropriation, is it breach of trust, या तीनों नहीं है? All right, majority of you says it is misappropriation. Fine, fine. अच्छा, मान लीजिए कि मैंने जब अपना जैकेट ड्राई क्लीनर को ड्राई क्लीन होने के लिए दिया, उस जैकेट के अंदर एक गोल्ड रिंग, उसके पॉकेट में एक गोल्ड रिंग थी जिसकी जानकारी मुझे याद नहीं था कि उसमें गोल्ड रिंग रखी हुई है। मैंने ड्राई क्लीनर को वो जैकेट ड्राई क्लीन होने दी, उसने पॉकेट चेक करे, उसको वो रिंग मिल गई, उसने वो रिंग बेच दी, जैकेट मेरा ड्राई क्लीन करके मुझे वापस कर दिया। अब इस रिंग के लिए कौन सा ऑफेंस कमिट किया इस व्यक्ति ने, इस ड्राई क्लीनर ने? चलिए जवाब बदल भी रहे हैं। अब आपके आंसर्स देख के, आपके रिप्लाईज देख के आपके समझ में आ रहा होगा कि ये चीजें उतनी आसान है नहीं जितना हमने इन्हें समझ रखा है। ये चीज आपके समझ में अपने रिप्लाई देख के ही आ रही होगी कि ये चीज उतनी आसान नहीं है। इसी तरीके का एक क्वेश्चन कई बार आया है प्रीलिम्स में, जिसमें ये कहा जाता है, ए-, एक, एक ओल्ड लेडी होती है जो एक टिकट की काउंटर के बाहर टिकट लेने के लिए लाइन में लगी है। वो ओल्ड लेडी कुछ पैसे अपने आगे लगे हुए एक लड़का जो कि लाइन में थोड़ा सा आगे लगा हुआ था उसको दे देती है, साइड में खड़ा था उसको पैसे दे देती है to purchase a ticket for her. जैसे ये लेडी उस लड़के के हाथ में पैसे देती है, वो लड़का पैसे लेके भाग जाता है। ये कौन सा ऑफेंस है? For this as well majority is saying breach of trust, but Shubham says it is theft. चलिए इसके बारे में भी बात करेंगे अभी। तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जो चीजें, जो कंपैरेटिव स्टडी इन ऑफेंसेस के बीच में आज हम करने वाले हैं उसका पर्पस क्या है। आज हम इसको स्टार्ट करेंगे, there will be three, three classes in continuation. आज हम इसको स्टार्ट करेंगे theft, misappropriation, breach of trust. In tomorrow's class we'll continue with this, और साथ में हम अगला जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वहां हम कंपैरेटिव स्टडी करेंगे थेफ्ट, एक्सटॉर्शन और रॉबरी। ये तीन भी कुछ इसी तरीके के हैं, तो उनकी भी हम बात करेंगे, वो भी, वो भी हैं। तो इन ऑफेंसेस का भी कंपैरिजन हमें करना है। So for the next two days जो आपकी क्लासेस होनी है आज, कल और परसों, इन तीन दिन में एटलीस्ट इन छह ऑफेंसेस पे तो मैं आपको क्लैरिटी दे दूंगा कि कहाँ थेफ्ट है, कहाँ मिसअप्रोप्रिएशन, कहाँ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, और उसके बाद थेफ्ट, एक्सटॉर्शन और रॉबरी, इनका कंपैरिजन। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा कि आज जो मैं इंट्रोडक्टरी क्लास आईपीसी की करने वाला हूं, ये उन ट्रेडिशनल क्लासेस जो हम किया करते थे उससे थोड़ी डिफरेंट है, क्योंकि पहले एक आ, वो आई देना है आपको कि किस नजरिए से आपको आईपीसी को देखना है, किस सोच के साथ आपको इसको पढ़ना है, और कितना आ, कितना कुछ होता है उस छोटे से प्रोविजन में जो कई बार हम देखने में मिस कर देते हैं। एक एग्जाम्पल और मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लीजिए आप इंस्टीट्यूट आते हैं ऑफलाइन क्लास में, स्टडी मॉड्यूल्स जो आपको मिलते हैं वो सबके एक जैसे होते हैं। गलती से आप किसी दूसरे का मॉड्यूल अपने बैग में डाल के घर ले जाते हैं, ठीक है। जब आप घर ले जाते हैं वहां जाके आपको समझ में आता है कि आप किसी दूसरे का मॉड्यूल ले आए। उसके बाद भी आपको जब समझ में आ जाता है कि किसी दूसरे का मॉड्यूल है, फिर भी आप उस मॉड्यूल को यूज करते हैं। ये कौन सा ऑफेंस आपने कमिट किया? Is it theft, misappropriation और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट? ये कौन सा ऑफेंस है जरा बताइए मुझे। फाइन फाइन, कुछ लोगों ने कहा मिसअप्रोप्रिएशन है, राइट। अच्छा मान लीजिए इसी को थोड़ा सा और चेंज करते हैं। मान लीजिए आपको पता है कि वो मॉड्यूल किसी और का है, आपको पहले से ही पता है कि वो मॉड्यूल किसी और का है, फिर भी आप चुपके से बिना उसके कंसेंट के अपने बैग में डाल के मॉड्यूल घर ले जाते हैं। ये कौन सा ऑफेंस है? ये कौन सा ऑफेंस है जहां आपको पता है कि आपका मॉड्यूल नहीं है, किसी और का है, फिर भी आप उसको ले जा रहे हैं?
ये theft है। ऑल राइट, सो अदीबा का कहना है, अंबर, संस्कृति, सबका कहना है ये theft है। मान लीजिए जब आप वो मॉड्यूल घर ले गए, घर ले जाके आपने देखा उसे पलट के कि जिसका मॉड्यूल आप ले गए थे, आप देखना चाह रहे थे कि ये कितना बड़ा कॉम्पिटिटर है हमारा, ये वाकई कुछ पढ़ता है, इसने कभी मॉड्यूल खोल के देखा है या नहीं। आप उसके पेजेस पलटते हैं, उस मॉड्यूल के अंदर एक 2000 रुपए का नोट निकलता है। अब आप क्या करते हैं, मॉड्यूल तो लेके आए ही थे चुराने के इंटेंशन से, लेकिन आप जाके वो मॉड्यूल अगले दिन उसको वापस कर देते हैं, क्योंकि आपको उसमें मिल गया एक 2000 का नोट। आप वो 2000 का नोट गायब कर देते हैं, अपने पास रख लेते हैं, मॉड्यूल ले जाके वापस कर देते हैं। अब मॉड्यूल का के लिए तो जो हुआ वो हुआ, ये बताइए ये जो 2000 का नोट आपने उसके मॉड्यूल से निकाल के रख लिया है, इस 2000 के नोट के लिए कौन सा ऑफेंस आपने कमिट किया? So Kartikeya says it is misappropriation, Bobby also says it is misappropriation. All right, I was expecting this. तो अब जरा आप अपने आंसर्स देखिए तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको आज की क्लास की कितनी ज्यादा जरूरत है, इस कंपैरिजन, इस कंपैरेटिव स्टडी की आपको कितनी जरूरत है। Theft, breach of trust, misappropriation, तीनों में क्या डिफरेंस है, कब कौन सा ऑफेंस होगा, इस तरीके के सवाल प्रीलिम्स मेंस दोनों में पूछे जाते हैं Judiciary में। और जैसा मैंने बताया आपको, एक तरीका वो है कि एमसीक्यू याद कर लीजिए कि इस पब्लिशर की इस किताब के इस पेज पे ये क्वेश्चन दिया है और उसका आंसर भी होता है। एक तरीका ये है पढ़ने का। दूसरा तरीका वो है जो हम नॉर्मली ALEC में करते हैं कि हम उसको इतना, इतने अच्छे से उसके कॉन्सेप्ट्स को समझ लेंगे कि कभी ये कंफ्यूजन हमें होगा ही नहीं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इन तीनों को अब एक एक करके मैं बेसिक से बताऊंगा। दो, जैसा मैंने कहा मैं पूरा डील नहीं करूंगा उस ऑफेंस को, सिर्फ कंपैरेटिव स्टडी के पर्पस से जितना जानने की जरूरत है, क्योंकि जैसे theft आप देखेंगे, बेयर एक्ट अगर आपके पास है 378, नहीं भी है तो I will display the section on the board, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप uh, कुछ लेके नहीं uh, बैठे हैं मॉड्यूल वॉड्यूल, it's, it's all right. मतलब अगर बेयर एक्ट नहीं है आपके पास तो it's all right, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट uh, जैसे आप 378 में देखेंगे उसमें बहुत सारे एक्सप्लेनेशंस हैं, फिर बहुत सारे इलस्ट्रेशंस हैं। मैंने फिलहाल उसमें से अपने काम की चीज निकाल ली है जो आज के पर्पस के लिए इंपॉर्टेंट है, just to study this difference, ठीक है। क्योंकि अ-, अभी का जो पर्पस है नेक्स्ट 3 क्लासेस का, वो ये अप्रोच समझना ही है, इसीलिए मैंने उतना ही टॉप, उस टॉपिक को मैं डील करूंगा आज की क्लास में। और फिर जब डिटेल में हम रेगुलर फाउंडेशन बैच के पार्ट की तरह उसे पढ़ेंगे तब तो काफी डिटेल में हम उसे पढ़ेंगे। चलिए, so before we begin, uh, with these topics, let me just brief you about our foundation courses and a few other courses offered at ALEC. एक बार मैं आपको उसका ब्रीफ बता दूं कि इन कोर्सेज को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आप किन-किन चीजों के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। सो, जो co-, courses offer किए जाते हैं ALEC पे, that is online foundation course है एक, ये जो फाउंडेशन कोर्स है इसकी ड्यूरेशन है 15 मंथ्स, 15 महीने का ये कोर्स है। This is appropriate for those who have completed law graduation और those who are in final year of their law graduation. इसके अलावा एक कोर्स है online foundation advanced course. Advance course में डिफरेंस सिर्फ ये है कि it is of 24 months instead of 15, it is 24 months. So if you are, uh, in the second last year of your graduation, you can join this course and study. इसके अलावा we have online comprehensive test series for prelims. अगर आपको लगता है कि आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप पहले पढ़ चुके हैं, प्रिपेयर कर चुके हैं, so you can join the online comprehensive test series for prelims, जिसमें subject wise, section wise test आपको दिए गए हैं। जैसे कॉन्ट्रैक्ट सब्जेक्ट आपने पढ़ा तो कॉन्ट्रैक्ट को चार अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके उतना सिलेबस बता के उसका एक टेस्ट बना दिया गया है, जिसमें आपको करेक्ट आंसर, उसका एक्सप्लेनेशन, ये सारी चीजें मिल जाती हैं। On the same pattern we have online comprehensive test series for mains as well, जहां आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस मिलते हैं, उनके आंसर्स लिख के आप ALEC में भेजते हैं, यहाँ से आपकी कॉपी करेक्ट होके उसका इवैल्यूएशन और मार्क्स। अभी एमपी के इमीडिएटली पहले हमने ये किया था, अ, मेंस के पहले कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज मेंस की, तो उसमें जो स्टूडेंट्स थे they know कि किस तरीके से टेस्ट होते हैं। तो एक पेपर अपलोड हो जाता है ऐप पे, you have to write the answers, उसका पीडीएफ बना के you have to upload your copies. यहाँ से कॉपीज का इवैल्यूएशन होके मेरिट लिस्ट, आपके marks question wise, along with that individual review voice note के फॉर्म में स्टूडेंट को मिल जाता है, अ, हर क्वेश्चन पे, और साथ-साथ एक मॉडल आंसर भी आपको मिल जाता है हर क्वेश्चन का कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए। So that is online comprehensive test series for mains. किसी भी स्टेट का आप मेंस लिख रहे हैं तो you can join this for practice purposes. Apart from that state specific courses कुछ होते हैं, जैसे एमपी के नोटिफिकेशन के बाद एमपी के लोकल लॉज या जजमेंट राइटिंग के बैचेस होते हैं, यूपी के नोटिफिकेशन के बाद जीएस के स्पेसिफिक कोर्सेज होते हैं, स्टेट स्पेसिफिक उनके लोकल लॉ के सेपरेट कोर्सेज होते हैं। इस तरीके से जिस स्टेट में जो एडिशनल, क्योंकि आप देखेंगे हर स्टेट में 80% सिलेबस तो कॉमन है, 20% डिफर करता है, उसके लिए भी हैव स्टेट स्पेसिफिक बैचेस। जैसे आरजेएस की जब वैकेंसी आई थी तो कुछ एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं वहां, माइनर सब्जेक्ट्स, सो हम लोगों ने वो, अ, सब्जेक्ट्स ओवर यूट्यूब भी कवर किए थे, उसकी टेस्ट सीरीज अलग से थी। तो स्टेट वाइज जब वैकेंसीज आती हैं जो माइनर पोर्शन है वो वैसे कवर हो जाता है जो बचा हुआ होता है। मेजर कंसर्न जो आपका होना चाहिए वो होना चाहिए 80% सिलेबस ऑफ द Judiciary, जिसमें तीनों प्रोसीजरल लॉज, कॉमन सब्सटैंटिव लॉज, ये सारी चीजें आती हैं, और ये सब जो है ये पार्ट है हमारे फाउंडेशन कोर्स के करिकुलर का। ये डिटेल्स हैं, समरी है फाउंडेशन कोर्स की कि चाहे आप, अ, फाउंडेशन कोर्स के लिए जाएं या फाउंडेशन एडवांस के लिए। So what will you get in this?
तो यहाँ सबसे पहले आपको मिल जाते हैं बारह सब्जेक्ट लॉ के, और जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो सब्जेक्ट्स का सिलेक्शन है ये considering all the state judiciary है। जो कॉमन सब्जेक्ट है वो इसमें बारह सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए हैं इस फाउंडेशन बैच में। Apart from that live and recorded classes, live classes तो आपको मिल ही रही हैं इन बारह सब्जेक्ट्स पे, उनकी रिकॉर्डिंग्स भी आपके पास अवेलेबल होती है। जैसे अभी आप लाइव क्लास अटेंड कर रहे हैं, बाय चांस कभी आप ये नहीं कर पाते हैं तो इसकी रिकॉर्डिंग, या आपने की है तब भी आपको दोबारा देखना है तो इसकी recording within twenty four to forty eight hours आपके पास दोबारा अवेलेबल हो जाती है। इसी के साथ फाउंडेशन कोर्स में प्री और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड होती है, जो मैंने कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज के बारे में बताया। जैसे अभी इसके पहले हमने कॉन्ट्रैक्ट सब्जेक्ट पढ़ा था, तो उसके पूरे कॉन्ट्रैक्ट सब्जेक्ट के प्री के टेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं, जहां क्वेश्चन, करेक्ट आंसर, आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग, ये सारी चीजें और उसका एक्सप्लेनेशन, ये सारी चीजें वहां मिल जाती हैं। इसके अलावा एक टेलीग्राम पे डाउट डिस्कशन ग्रुप है, उस टेस्ट सीरीज में अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो you can put them there as well. Similarly mains की test series topic wise, subject wise, जो मैंने अभी आपको सारे फीचर्स बताए, उसके साथ फाउंडेशन कोर्स में मिलती है। इसके अलावा study material मिलता है दो टाइप का, एक है मॉड्यूल्स जो कि प्रिंटेड study material है, हार्ड कॉपी में ये आपके घर पे डिलीवर होता है। ठीक है, क्लासेस आप ऑनलाइन जरूर कर रहे हैं, लेकिन ये जो मटेरियल है ये आपको आपके घर पे हार्ड कॉपी में डिलीवर होता है, जो मॉड्यूल्स हैं प्रिंटेड। इसके अलावा क्लास नोट्स जो हैं ये या तो पीडीएफ या फिर डिक्टेशन फॉर्म में आपको मिलते हैं। मैं मोस्टली डिक्टेट करता हूं अपने क्लास नोट्स जो कि conceptual clarity के लिए होते हैं। मॉड्यूल का कंटेंट आप यूज कर सकते हैं आंसर राइटिंग के लिए, थोड़ा कंसाइज होता है, और जो आपके क्लास नोट्स हैं ये काफी इलेबोरेटेड, काफी कॉम्प्रिहेंसिव होते हैं, और डिपेंडिंग ऑन दी फैकल्टी कुछ ऐसे को, कोई ऐसे पीडीएफ कर देते हैं, कभी डिक्टेट होके आपको मिल जाते हैं, है ना। तो दोनों तरीके से, because you have to maintain a good writing speed if you want to perform good in mains, और जो कि छूट चुकी है आपकी पूरी तरीके से। सो, दोनों तरीके से क्लासरूम नोट्स आपको मिलते हैं। लॉ के अलावा जीके की रेगुलर क्लासेस, कंप्यूटर की क्लासेस व्हेन रिक्वायर्ड, इंग्लिश और हिंदी, क्योंकि आप स्टेट वाइज सिलेबस देखेंगे, जो मैंने कहा ट्वेंटी परसेंट जो डिफर करता है वो ये सारी चीजें। कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में ये सब भी पार्ट है। जैसे अब एंटिसिपेटेड है कि यूपी आएगा, राजस्थान एंटिसिपेटेड है अभी कि आने वाला है, तो राजस्थान में आप प्रीलिम्स का पेपर देखेंगे तो सेवेंटी मार्क्स का लॉ है, थर्टी मार्क्स हिंदी और इंग्लिश पे होते हैं। So we cover that as well in our foundation course. ठीक है, जीके का यूपी में काफी रेलेवेंस है, हरियाणा आप देने जाएंगे तो काफी रेलेवेंस है, डीजेएस में काफी रेलेवेंस है, so that also we cover. इसके बाद फॉर डाउट सॉल्विंग, जैसा आप अभी मुझसे चैट कर पा रहे हैं लाइव क्लास अटेंड करते हुए, you have an option of chat, जहां मैं भी आपसे सवाल करूंगा, फैकल्टी भी आपसे करती है, आप अपने क्वेश्चंस भी put up during your live class आप कर सकते हैं। तो पहला मोड डाउट सॉल्विंग का लाइव चैट है। इसके अलावा we have a Telegram doubt discussion group. Telegram app पे डाउट डिस्कशन का सेपरेट ग्रुप है। अगर मान लीजिए आप कभी रिकॉर्डेड वीडियोस देख रहे हैं या दोबारा कभी उस टॉपिक को या सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, वहां आपके कुछ डाउट्स हैं, फिर से आपको डाउट होते हैं, तो आप इस ग्रुप में कभी भी भेज सकते हैं, will get replies on that from the faculties.
इसके अलावा मेंटरशिप फिजिकल या वर्चुअल, अगर आपको फिजिकली फैकल्टीज से मिलना है, मुझसे मिलना है, सैटरडे आप सेंटर आ सकते हैं, भोपाल सेंटर पे आप, अ, फिजिकल मीटिंग के लिए आ सकते हैं, या फिर वर्चुअल मीटिंग जूम के थ्रू शेड्यूल करके आप, अ, अपनी प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजीज या क्या स्टेटस आपकी प्रिपरेशन का चल रहा है इसके रिगार्डिंग आप कनेक्ट हो सकते हैं। So these are the features of the foundation course. इसके बाद now let's move on to today's topic. अब अपन बात करेंगे हमारे टॉपिक के बारे में जो मैंने आपको बताया, थेफ्ट होगा, मिसअप्रोप्रिएशन होगा और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, तीनों की एक कंपैरेटिव स्टडी हमें करनी है। तो सबसे पहले टू स्टार्ट विथ हमें देखना है, अ, थेफ्ट की डेफिनेशन। अगर आपके पास बेयर एक्ट है तो आप उसमें देख सकते हैं, नहीं है तो इधर आ जाइए। थेफ्ट 378 में डिफाइंड है। थेफ्ट के क्या-क्या एसेंशियल्स हैं। अच्छा, एक जो काफी <clears throat> कॉमन, अ, मिथ है या काफी कॉमन एक मिसकंसेप्शन है थेफ्ट में पोजेशन को लेके, जरा मुझे आप ये बताइए कितने लोगों को ऐसा लगता है कि थेफ्ट कमिट करने के लिए मूवेबल प्रॉपर्टी को पोजेशन से बाहर ले जाना जरूरी है? कितने लोगों को ऐसा लगता है कि थेफ्ट कमिट करने के लिए किसी प्रॉपर्टी को पोजेशन से बाहर ले जाना जरूरी है? चलिए, अ, एसेंशियल्स पे आते हैं। थेफ्ट की डेफिनेशन हम पढ़ते हैं। यहां लिखा है whoever intending to take dishonestly। अब देखिए मैं अंडरलाइन करते जा रहा हूं जो कीवर्ड्स हैं, जो एसेंशियल्स हैं। Whoever intending to take dishonestly, आपका इंटेंशन कैसा होना चाहिए? डिसऑनेस्ट। डिसऑनेस्टली डिफाइन है आईपीसी में ही, अभी उस पे भी मैं आ रहा हूं। चैप्टर वाइज आप आईपीसी को देखेंगे तो आईपीसी में सेकंड चैप्टर जनरल एक्सप्लेनेशन है जहां बहुत सारी चीजें डिफाइंड है, वहां हमको डिसऑनेस्टली मिल जाएगा। किस सेक्शन में मिलेगा डिसऑनेस्टली डिफाइंड? कौन से सेक्शन में डिफाइंड है dishonestly? If anyone can tell me. 24, that's correct. Any movable property, दूसरा एसेंशियल क्या है? मूवेबल प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी मूवेबल होना चाहिए for commission of theft. Movable property भी डिफाइंड है, कहां डिफाइंड है? तो सेक्शन 22 में मूवेबल की डेफिनेशन दी हुई। Out of the possession of any person. अब ये जो पोजेशन वर्ड है ये बड़ा परेशान करने वाला है। Out of the possession of any person without that person's consent. This is another essential, without the person's consent. Moves that property in order to such taking is said to commit theft. देखिए ये जो डेफिनेशन यहाँ पे थेफ्ट की दी हुई है, आपको एक चीज पता होगी कि जब भी आप कोई ऑफेंस पढ़ते हैं, जब भी आप क्राइम या ऑफेंस पढ़ते हैं, तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है एलिमेंट्स ऑफ ऑफेंस और एलिमेंट्स ऑफ क्राइम। क्या एलिमेंट सबसे मेजर और एसेंशियल एलिमेंट्स क्या है? एक्टस रियस और मेंस रिया। ये मेरे ख्याल से आप सब जानते हैं। Mens rea is the guilty mind, state of mind क्या चाहिए एक ऑफेंस कमिट करने के लिए। और दूसरा होता है actus reus, that is the physical aspect of that offence, actus reus. यहां पे थेफ्ट के लिए एक्टस रियस की अगर अपन बात करें, जो फिजिकल एस्पेक्ट की, क्या फिजिकली एक्ट आपका होना चाहिए, सो वो है मूव्स दैट प्रॉपर्टी, मूवमेंट होना चाहिए प्रॉपर्टी का। और आपका जो मेंटल स्टेट चाहिए थेफ्ट कमिट करने के लिए वो होना चाहिए intending to take dishonestly any movable property out of the possession of any person. Dishonest intention के साथ प्रॉपर्टी को पोजेशन से मूव करना। किस तरीके का डिसऑनेस्ट इंटेंशन होना चाहिए? डिसऑनेस्ट इंटेंशन होना चाहिए प्रॉपर्टी को मूव करने का। अगर आप इस डेफिनेशन को बहुत क्लियरली पढ़ेंगे तो इसको बड़े आराम से आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। Whoever intending to take dishonestly any movable property out of the possession of any person without that person's consent. ये जो कॉमा लगा है ना, यहां तक एक पार्ट है, और ये मेजरली आपको वो मेंटल स्टेट बता रहा है थेफ्ट कमिट करने के लिए क्या चाहिए। तो अगर इसको मैं समराइज करूं, सो हमें जो मेंटल स्टेट चाहिए थेफ्ट कमिट करने के लिए वो कि आपका इंटेंशन डिसऑनेस्ट होना चाहिए, और किस बात का इंटेंशन? प्रॉपर्टी को किसी की पोजेशन से लेने का डिसऑनेस्ट इंटेंशन होना चाहिए। तो पोजेशन का कितना रोल है थेफ्ट में कि वो प्रॉपर्टी किसी की पोजेशन में होनी चाहिए। अगर प्रॉपर्टी किसी व्यक्ति की पोजेशन में नहीं है तो क्या आप उसे किसी की पोजेशन से लेने का डिसऑनेस्ट इंटेंशन फ्रेम कर सकते हैं? यस और नो? अगर आपको डिसऑनेस्ट इंटेंशन फ्रेम करना है एक मूवेबल प्रॉपर्टी को बिना व्यक्ति के कंसेंट के मूव करने के लिए, तो क्या उस प्रॉपर्टी का पोजेशन में होना जरूरी नहीं है to frame an intention to take it dishonestly from the possession of the other person? भाई आप एक व्यक्ति की पोजेशन से किसी चीज को लेने का इंटेंशन आप तभी फ्रेम कर पाएंगे जब वो चीज किसी की पोजेशन में होगी। अगर वो किसी की पोजेशन में नहीं है तो क्या आप उसे पोजेशन से लेने का इंटेंशन बना सकते हैं? So the answer is no, नहीं बना सकते। चीज किसी की पोजेशन में होनी चाहिए। सो थेफ्ट के लिए जो पोजेशन का एसेंशियल आप देखते हैं कि पोजेशन इज एन एसेंशियल, तो भाई पोजेशन ऐसे एसेंशियल है कि movable property must be in somebody's possession.
to commit theft. That is an essential. जरूरी ये नहीं है कि थेफ्ट कमिट, कमिट तभी होगा जब आप उस प्रॉपर्टी को पोजेशन से मूव कर देंगे। कैसे, अभी मल्टीपल एग्जाम्पल के थ्रू अपन इस बात को समझेंगे। पहले आप इस मेंटल एलिमेंट को समझने की कोशिश करिए जो चाहिए थेफ्ट कमिट करने के लिए। आपका डिसऑनेस्ट इंटेंशन होना चाहिए प्रॉपर्टी को पोजेशन से लेने का, और इस डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ if you move that property in order to such taking, उस डिसऑनेस्ट टेकिंग के लिए if you move that property, the moment you move the property you commit theft. जैसे ही आपने प्रॉपर्टी को मूव किया आपने थेफ्ट कमिट कर दिया। अब अगर यहाँ से मैं एसेंशियल निकालने की कोशिश करूँ जो उनके मीनिंग हमें समझना है, तो एक तो डिसऑनेस्टली का मतलब हमें पता होना चाहिए थेफ्ट को समझने के लिए। Movable property in general parlance भी आप समझते हैं, जनरल सेंस में भी आप मूवेबल प्रॉपर्टी को समझते हैं, any kind of corporeal property जो मूव हो सकती है, जो अटैच टू अर्थ ना हो, वही डेफिनेशन 22 में दी है। But dishonestly is not a common term, so we'll see the definition कि डिसऑनेस्टली एक्चुअली होता क्या है। ठीक, वो आएगा, लेकिन मेंटल पार्ट में इसका जो फिजिकल एस्पेक्ट है थेफ्ट कमिट करने का वो क्या है, that the property must be moved. एक स्लाइट मूवमेंट भी आपका थेफ्ट माना जा सकता है। जरूरी ये नहीं है कि आपको उसे किसी की पोजेशन से लेना, इस बात को ध्यान रखिएगा। कई जगह ये चीज आपको देखने को मिल जाएगी कि उसे कन्वे इस तरीके से किया जाता है कि कई बार मिसकंसेप्शन इस चीज को लेके होता है, लेकिन बेयर एक्ट में क्लियर कट इलस्ट्रेशंस है। अभी मैं उन इलस्ट्रेशंस की बात भी आपसे करूँगा जो इसके रिगार्डिंग बेयर एक्ट में दिए हुए हैं। अब जरा एक बार हम डिसऑनेस्टली का मतलब देख लें, जो हम अभी बात कर रहे थे कि डिसऑनेस्ट इंटेंशन आपका होना चाहिए। डिसऑनेस्ट इंटेंशन कब होता है? सो, उसके लिए सेक्शन 24 आईपीसी का कहता है, डिसऑनेस्टली को डिफाइन करता है, whoever does anything with the intention of causing wrongful gain to one person or wrongful loss to another person is said to do that thing dishonestly. कब कहा जाएगा कि आपने कोई चीज डिसऑनेस्टली करी है? जब आपने कोई एक्ट किया है with the intention of causing uh, of causing wrongful gain to one person or wrongful loss to another. जब कोई भी काम करते समय आपका इंटेंशन किसी को रॉन्गफुल गेन पहुंचाना है या फिर किसी को रॉन्गफुल लॉस पहुंचाना है, तो कहा जाएगा that you have done the thing dishonestly. अब देखिए ये रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस क्या है, तो वो भी आईपीसी में डिफाइंड है सेक्शन 23 में। यहाँ रॉन्गफुल गेन डिफाइंड है। Wrongful gain is gain by unlawful means of property to which the person gaining is not legally entitled.
कि कोई ऐसा व्यक्ति गेन कर ले प्रॉपर्टी से जो उस प्रॉपर्टी के लिए एंटाइटल्ड नहीं है, उसको हम कहते हैं रॉन्गफुल गेन। और रॉन्गफुल लॉस होता है is the loss by unlawful means of property to which the person losing it is legally entitled. या तो कोई ऐसा व्यक्ति जो उस प्रॉपर्टी के लिए लीगली एंटाइटल्ड था, आप उसे उस प्रॉपर्टी से डिप्राइव कर दें या उसको लॉस पहुंचा दें प्रॉपर्टी से। जो व्यक्ति प्रॉपर्टी के लिए एंटाइटल्ड है उसको लॉस होगा तो रॉन्गफुल लॉस है वो। कोई ऐसा व्यक्ति जो लॉफुली उस प्रॉपर्टी के लिए एंटाइटल्ड नहीं है और वो उस प्रॉपर्टी से कुछ गेन करता है तो that is called wrongful gain. अब चाहे रॉन्गफुल लॉस कॉज करिए चाहे रॉन्गफुल गेन, दोनों जरूरी नहीं है। जैसे मान लीजिए मैं आपका मोबाइल फोन चुराता हूं, ठीक है, मैं आपके पॉकेट में हाथ डाल के आपका फोन चुरा लेता हूं, इसमें मैंने रॉन्गफुल लॉस कॉज किया आपको because you are entitled for the property and I am causing loss to you, तो ये होगा रॉन्गफुल लॉस। साथ में मैंने अपने आप को रॉन्गफुल गेन भी कॉज किया because I am not entitled for the property but I am gaining from it. So यहां पे दोनों है, बट थेफ्ट कमिट करने के लिए दोनों नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि डिसऑनेस्टली कहता है या तो रॉन्गफुल गेन होना चाहिए या फिर रॉन्गफुल लॉस, और लिखा है इधर और रॉन्गफुल लॉस। तो मान लीजिए मैं आपका फोन चुराता हूं आपके पॉकेट से और उसको ले जाके एक तालाब में फेंक देता हूं, will it be theft? Yes, it will be theft. यहां भी मैंने वो काम कैसे किया? डिसऑनेस्टली, भले ही खुद को कोई गेन नहीं पहुंचाया लेकिन आपको रॉन्गफुल लॉस कॉज किया है, इसीलिए ये भी थेफ्ट में आएगा। I hope this is clear. Dishonestly का मतलब मेरे ख्याल आपको समझ में आ गया। इसके बाद मूवेबल प्रॉपर्टी की भी जैसा मैंने आपको बताया 22 में डेफिनेशन दी है, दो ये वही है जो आप, अ, नॉर्मली समझते हैं। The words movable property are intended to include corporeal property of every description except land and things attached to earth. Land और उससे अटैच्ड चीजें वो सब इमूवेबल में आ जाती हैं, बाकी सब मूवेबल प्रॉपर्टी है। तो ये उतना जरूरी नहीं है फिलहाल, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि आप, आप जो भी, अ, एक्ट कर रहे हैं वो थेफ्ट तभी होगा जब आपने वो डिसऑनेस्टली किया हो, विथ डिसऑनेस्ट इंटेंशन आपने किया हो। So I hope, uh, this is clear when the intention will be dishonest or what do we understand by dishonestly. ये बात कहां से कंक्लूड हो रही है कि आप मूव करते ही थेफ्ट कमिट कर देते हैं, तो उसके लिए आप, अ, बेरेट के एसएन, अ, बेरेट के इलस्ट्रेशंस आपको देखने चाहिए। अगर आपको ये बात समझनी है तो उसके लिए आपको बेरेट के इलस्ट्रेशन, मैंने सिलेक्टिव इलस्ट्रेशन यहां लिए हैं, जैसा मैंने आपको कहा आज का पर्पस अलग है, मैं आपको कंपैरेटिव स्टडी बस, अ, करवाना चाह रहा हूं, इसीलिए मैंने लिमिटेड चीजें आज उठाई हैं। सो देखिए जो एक इलस्ट्रेशन सी आपके बेरेट में ही दिया हुआ है, वहां लिखा है A meets a bullock carrying a box of treasure. He drives the bullock in a certain direction in order that he may dishonestly take the treasure.
As soon as, this is very important, as soon as the bullock begins to move, A has committed theft. ठीक, तो भाई एक गाड़ी में एक ट्रेजर रखा हुआ था, ए ने वो देखा, उस ट्रेजर को चुराने के इंटेंशन से वो उसे मूव करता है ताकि वो उसे एक ऐसी जगह ले जाए और वहाँ से डिसऑनेस्टली वो ट्रेजर ले जा पाए। वो उसको जैसे ही मूव करना स्टार्ट करता है वो थेफ्ट कमिट कर देता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो फाइनली ट्रेजर ले जा पाया या नहीं ले जा पाया, इससे मतलब नहीं है। The moment he moves that property in order to such taking, he commits theft. I hope, I hope I'm making sense to you. Are you getting the point? ये क्योंकि काफी बड़ा मिसकंसेप्शन है और इसीलिए रॉबरी समझने में समस्या होती है आपको, जिसके बारे में मैं प्रोबेबली कल बात करूँगा। रॉबरी और अटेम्प्ट टू रॉबरी समझने में जो परेशानी है वो इसीलिए क्योंकि थेफ्ट क्लियर नहीं है। So today we'll make it clear. Are you getting this? All right, fine, fine, fine. I have got the confirmation. चलिए, तो जैसे ही आपने प्रॉपर्टी को मूव किया, दैट इज थेफ्ट। अब इस बात को बेहतर समझने के लिए कि पोजेशन से चीज मूव करना, फाइनली ले जाना जरूरी नहीं है, उसके पहले आप थेफ्ट कमिट कर देते हैं। एक इलस्ट्रेशन और बेरट में आपको मिल जाएगा, that is illustration H, and this is very important. इसको देखिए, A sees a ring belonging to Z lying on a table in Z's house. Not venturing to misappropriate the ring immediately for fear of search and detection, A hides the ring in a place where it is highly improbable that it will ever be found by Z, with the intention of taking the ring from the hiding place and selling it when the loss is forgotten. Here A at the time of first moving, this is very important, A at the time of first moving the ring commits theft. Theft कब कमिट हो जाता है? जब पहली बार उसने मूव किया। देखिए, ए जेड के घर जाता है, टेबल पे एक रिंग देखता है। अब रिंग चुराना तो है उसे, चुराने का इंटेंशन तो है उसका, लेकिन वो करता क्या है कि अभी अगर चुरा के ले जाऊँगा तो पकड़ा जाऊँगा, इस फियर से वो क्या करता है, रिंग को टेबल से उठा के वहीं उसी के घर में, जेड के ही घर में किसी ऐसी जगह पे छुपा देता है जहाँ कोई ढूंढ ना पाए। और थोड़ा बहुत जब ये, अ, चोरी का मामला ठंडा हो जाएगा, उसका ये प्लान था कि बाद में आके मैं रिंग उठा के वो ले जाऊँगा, ये प्लान उसका था। जैसे ही उसने टेबल से उठा के उस रिंग को किसी ऐसी प्लेस पे छुपाया, उसी समय उसने थेफ्ट कमिट कर दिया, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वो ले गया कि नहीं ले गया। यहाँ थेफ्ट हैज ऑलरेडी कमिटेड, जैसे ही उसने टेबल से उठा के उस रिंग को कहीं और छुपाया है। I hope this is clear. ये सारे इलस्ट्रेशंस क्यों दिए हैं? उसी बात को कन्वे करने के लिए, अ, थेफ्ट की डेफिनेशन में ये इलस्ट्रेशंस आपको दिए हुए हैं।
I hope this is clear. ठीक है, तो ये बात आपके समझ में आ गई कि जरूरी नहीं है कि आप लेके जाएं। <clears throat> The moment you move the property it is theft. अब इससे रिलेटेड कई सारे केसेस भी आपको मिल जाएंगे अगर आप कोई रेफरल बुक्स पढ़ना चाहें। देखिए कॉन्सेप्चुअल ये जो बातें मैं आपसे कर रहा हूं ये आपको हर किताब में तो जनरली नहीं मिलता, थोड़ा ब्रीफ मिलता है, लेकिन कुछ बुक्स में आपको इस पे थोड़ा डिटेल्ड स्टडी, जैसे पीएसए पिल्लई की जो आईपीसी की किताब है उसमें आपको थोड़ा डिटेल्ड, अ, वर्जन मिलेगा, वहां काफी पॉइंट पे काफी एग्जाम्पल्स और काफी केसेस के साथ बात हुई है इस बारे में, है ना। रतनलाल धीरजलाल का जो स्टूडेंट एडिशन है थोड़ा बहुत उसमें भी आपको मिलेगा, ठीक। So accordingly you have to see as per your, uh, requirements. So I hope, uh, one thing is clear कि भैया थेफ्ट करने के लिए आपको प्रॉपर्टी मूव इंटेंशन होना चाहिए पोजेशन से लेने का। पोजेशन कहां रेलेवेंट है? आपका इंटेंशन होना चाहिए पोजेशन से लेने का। इस इंटेंशन के साथ when you move the property you commit theft in that case. Alright, अब एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं जिसका जवाब मैं नहीं दूंगा क्योंकि कुछ आपको भी दिमाग लगाना है और इसके बारे में शायद हम कल की क्लास में बात करें। जैसे मान लीजिए आप क्लास में बैठे हैं, आ, मैं क्लास में खड़ा हूं, मेरे सामने एक स्टूडेंट बेंच पे बैठा हुआ है और वो स्टूडेंट पीछे टर्न करके किसी दूसरे स्टूडेंट से बात कर रहा है। दोनों अपनी बात में इतने मगन है कि टेबल सामने उनके जो रखा है उस पे किताब है, मोबाइल फोन रखा है उस स्टूडेंट का, उन्हें लेकिन इस बात का होश नहीं है, वो पीछे पलट के बात कर रहे हैं। मैं उस मोबाइल फोन को चुराने के इंटेंशन से जो मेरे सामने टेबल पे रखा है, उस फोन को चुराने के इंटेंशन से मैं उठाता हूं टेबल से, जैसे ये फोन है उसको मैं टेबल से उठाता हूं और मैं अपने पॉकेट में डालने ही वाला था कि इतने में वो स्टूडेंट टर्न हो जाता है। मैंने बस उठाया है, मैं पॉकेट में डालने वाला हूं, इसके पहले वो स्टूडेंट टर्न हो जाता है, तो मैं वो फोन वापस रख देता हूं, as if I was just seeing that, कि मैं बस देख रहा था भाई बहुत बढ़िया फोन है, और मैं रख देता हूं वहां। लेकिन पकड़ा जाता है बाद में, ये, ये, ये बात मेरी पकड़ी जाती है और ये पता चलता है कि मैंने चुराने के इंटेंशन से उठाया था। अब आप बताइए कि या, क्या ये थेफ्ट है? क्या इस केस में भी थेफ्ट होगा? क्या this slight movement will also amount to theft? तो अगर आप स्ट्रिक्टली उस चीज को फॉलो करेंगे जो हमने पढ़ा, तब तो आपके जहन में आएगा हाँ यार थेफ्ट होना चाहिए, इंटेंशन तो बिल्कुल चुराने का था। लेकिन अगर आप अपना प्रूडेंस लगाएंगे तो आपको लगेगा यार कि रीजनेबल दिमाग से सोचा है इतने से मैं थेफ्ट तो नहीं होना चाहिए, तो अटेम्प्ट टाइप का लग रहा है कि अटेम्प्ट टू थेफ्ट हो सकता है। So I won't answer this question today, it is for you to research on this. मैं कल जरूर बताऊंगा इसका आंसर, बट नॉट टुडे। आज आपको क्लास के बाद जाके इस पे थोड़ा खुद काम करना है। मैंने आपको एक डायरेक्शन दे दिया where you need to think, किस तरीके से, अ, सोचना है। कुछ और इलस्ट्रेशंस हैं वो देखते हैं। A finds a ring lying on the high road not in the possession of any person. A by taking it commits no theft, though he may commit criminal misappropriation of property. अब ऐसे हम आगे बढ़ेंगे misappropriation of breach of trust की तरफ। आप सड़क पे चल रहे हैं, सड़क पे आपको एक मोबाइल फोन पड़ा मिला, पता नहीं किसका है, आपने वो फोन उठा के रख लिया, क्या आपने कोई ऑफेंस कमिट किया? अगर आपने सिर्फ वो फोन सड़क से उठा के अपने पास रख लिया, क्या आपने कोई ऑफेंस कमिट किया है? बताइए जरा। सिर्फ फोन को उठा के अपने पास रखने से क्या आपने कोई ऑफेंस कमिट किया? नो, करेक्ट। आपने तब तक ऑफेंस कमिट नहीं किया है जब तक आप उसे मिसअप्रोप्रिएट ना करें, खुद के लिए यूज ना करें। तो जब आप एक सड़क पे चलते हुए मोबाइल फोन आपको मिलता है, अगर आपने उठा के रखा, उसके बाद आप उसके राइटफुल ओनर को ढूँढने की कोशिश करते हैं, उसे सही जगह तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं, it is not an offence. हाँ, लेकिन आपने मोबाइल फोन उठाया, स्विच ऑफ करा, सिम निकाल के फेंकी, अपनी सिम डाली और चालू कर लिया, does it amount to theft? Does it amount to theft? क्या ये थेफ्ट है? सड़क पे जाते हुए फोन मिला, आपने उठाया, स्विच ऑफ किया, उसकी सिम निकाल के फेंकी, खुद का, खुद की सिम डाल के उसको चालू कर लिया और अपने यूज में ले लिया। Does it amount to theft? No. All right, theft नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि the thing was not in somebody's possession. भाई देखिए, पोजेशन से लेने का डिसऑनेस्ट इंटेंशन तभी होगा जब वो चीज किसी की पोजेशन में होगी। थेफ्ट तभी कमिट होगा जब मूवेबल प्रॉपर्टी किसी की पोजेशन में। अभी की पोजेशन में है क्या? नो। सो ये थेफ्ट तो नहीं है, कोई दूसरा ऑफेंस हो सकता है, बट थेफ्ट तो नहीं है। तो ये कौन सा ऑफेंस होता है? मिसअप्रोप्रिएशन। अभी देखते हैं मिसअप्रोप्रिएशन होता क्या है, तो यूल अंडरस्टैंड। एक इलस्ट्रेशन और थेफ्ट के ही, अ, प्रोविजन में 378 में ही दिया हुआ है, वो भी देखिए। Z going on a journey entrust his plate to A, the keeper of a warehouse, till Z shall return. A carries the plate to a goldsmith and sells it. Here the plate was not in Z's possession. It could not therefore be taken out of Z's possession, and A has not committed theft, though he may have committed criminal breach of trust. देखिए, अ, जैसे मान लीजिए आप, अ, रेलवे प्लेटफॉर्म पे गए हैं और आपने अपना सामान लॉकर रूम में रख के उससे रिसिट लेके आप घूमने फिरने चले गए। अब अगर वो लॉकर रूम वाला आपका सामान गायब कर देता है तो क्या वो थेफ्ट है? अगर वो आपका सामान गायब कर देता है तो क्या वो थेफ्ट है लॉकर रूम वाला? या आप एक मॉल में मूवी देखने गए, लॉकर रूम में आपने वो बैगेज काउंटर पे आपने जमा करा अपना बैग और मूवी देखने चले गए, जब वापस आए तो वो लेके भाग गया bag. Is it theft? No, it is not. ये कौन सा ऑफेंस होता है? Breach of trust. अभी पढ़ते हैं उसको भी, डेफिनेशन देखेंगे, एसेंशियल देखेंगे। ब्रीच ऑफ ट्रस्ट में आप खुद अपनी प्रॉपर्टी किसी को हैंडओवर करते हैं, इंट्रस्ट करते हैं, और वो व्यक्ति प्रॉपर्टी लेके गायब होता है तो एक दूसरा ऑफेंस हो जाता है जिसको अपन कहते हैं ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। चलिए तो अब एक एक करके मिसअप्रोप्रिएशन और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट की भी बात करते हैं, जैसे हमने थेफ्ट को देखा ठीक उसी तरीके से। डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी 403 में आईपीसी में दिया हुआ है। Whoever dishonestly misappropriates or converts to his own use any movable property shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine. देखिए अपने लिए अभी फिलहाल सिर्फ फर्स्ट पार्ट इंपॉर्टेंट है इस डेफिनेशन का, पनिशमेंट पे आप फिलहाल मत जाइए।
Whoever dishonestly misappropriates or converts to his own use any movable property, he commits misappropriation. कितना छोटा सा ऑफेंस है, सिर्फ क्या होना चाहिए, डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट करिए या फिर कन्वर्ट करिए खुद के यूज के लिए। किस चीज को? एनी मूवेबल प्रॉपर्टी। किसी भी मूवेबल प्रॉपर्टी को अगर आपने अपने यूज के लिए कन्वर्ट किया है या फिर मिसअप्रोप्रिएट किया है, और ये काम कैसे होना चाहिए? डिसऑनेस्टली। जैसे जब आप सड़क पे चल रहे थे, मोबाइल फोन आपको पड़ा मिला, आपने उठाया, उसकी सिम निकाल के फेंकी, अपनी सिम डाली और उसको ऑन कर लिया, आपने कन्वर्ट किया खुद के यूजेज के लिए। क्या आपने ये काम डिसऑनेस्टली किया? बिल्कुल किया, क्योंकि इस, इस ये जो आपने उसकी सिम निकाल के फेंक के अपनी सिम डाली है, इससे आप रॉन्गफुल गेन कॉज कर रहे हैं उस व्यक्ति को जिसका वो मोबाइल है, और खुद को आप क्या कॉज कर रहे हैं? रॉन्गफुल गेन। और जिस व्यक्ति का फोन है उसको आप रॉन्गफुल लॉस कॉज कर रहे हैं बाय डूइंग दिस एक्ट। तो एक्ट कैसा हो रहा है? डिसऑनेस्टली हो रहा है। मिसअप्रोप्रिएट का मतलब क्या होता है? मिसअप्रोप्रिएट का मतलब कीपिंग इट अपार्ट, किसी व्यक्ति से दूर ले जाना, और खुद के मिसअप्रोप्रिएट मतलब खुद के लिए यूज, यू, एक तो खुद के लिए यूज कर लेना, या मिसअप्रोप्रिएट का मतलब किसी व्यक्ति को उससे अलग कर देना। जैसे वो मोबाइल फोन आपने खुद यूज नहीं किया, आपने उसको ले जाके एक नदी में फेंक दिया, सड़क पे फोन मिला, आपने उठाया, ले जाके नदी में फेंक दिया, that is also dishonest misappropriation. यहां आपने रॉन्गफुल गेन तो कॉज नहीं किया है खुद को, लेकिन रॉन्गफुल लॉस कॉज किया है उस फोन के ओनर को। I hope this is clear. तो डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन बड़ा ही प्लेन ऑफेंस है, इसमें इस बात से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि वो प्रॉपर्टी आप तक पहुंची कैसे। सिर्फ इसके लिए जरूरी है मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए और आप उस मूवेबल प्रॉपर्टी को डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट करिए या अपने यूज के लिए कन्वर्ट करिए, आपने एक ऑफेंस तो कर ही दिया है। तो ये बड़ा ही ब्रॉड कैटेगरी ऑफ ऑफेंस है डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन। अभी मैं आपको एक पाई चार्ट के थ्रू ये भी समझाऊंगा कि मिसअप्रोप्रिएशन काफी ब्रॉड ऑफेंस है, उसी में फिर अलग-अलग वेरिएंट बनते हैं जिसमें हम एक थेफ्ट पढ़ते हैं, एक ब्रीच ऑफ ट्रस्ट पढ़ते हैं। क्योंकि अगर आप मिसअप्रोप्रिएशन को पढ़ें और आप थेफ्ट देखें तो थेफ्ट में भी होता तो मिसअप्रोप्रिएशन है। भाई, आप प्रॉपर्टी आपके पोजेशन में थी, मैंने उसे आपकी पोजेशन से मूव किया विद डिसऑनेस्ट इंटेंशन, और अगर मैं सक्सेसफुली उसको अपने पास तक ले आया या यूज करने लगा तो मिसअप्रोप्रिएशन तो वहां भी है। लेकिन क्योंकि वो प्रॉपर्टी किसी की पोजेशन में थी और मैंने डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ उसे मूव किया है, उसे एक स्पेसिफिक तरीके का ऑफेंस बना दिया जिसे हम कहते हैं थेफ्ट। ठीक, और प्रॉपर्टी अगर किसी की पोजेशन में नहीं है तो वो मिसअप्रोप्रिएशन कहला जाता है। इसके भी कई सारे इलस्ट्रेशंस दिए हैं इस मिसअप्रोप्रिएशन को समझने के, मैं सिर्फ एक दो ही आपके साथ डिस्कस करूंगा क्योंकि जैसा मैंने कहा कि सिर्फ अपने को कंपेयर करना है कि कब कौन सा ऑफेंस होगा, इसीलिए उसके हर एक पर्टिकुलर ऑफेंस के बहुत डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं। इलस्ट्रेशन ए देखिए, A takes property belonging to Z out of Z's possession in good faith, believing at the time when he takes it that the property belongs to himself, A is not guilty of theft.
जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि मैं किसी और की किताब खुद की समझ के घर ले जाता हूं, तब तक मैंने कोई ऑफेंस कमिट नहीं किया, थेफ्ट भी नहीं किया, क्योंकि डिसऑनेस्ट इंटेंशन नहीं है। मैं ये समझ रहा हूं कि ये मेरी बुक है और मैं लेके घर चले जाता हूं। But if A after discovering his mistake dishonestly appropriates the property to his own use, he is guilty of an offense under this section. लेकिन घर ले जाने के बाद मुझे ये रियलाइज होता है कि ये बुक मेरी नहीं है, किसी और की मैं गलती से ले आया हूं। अब अगर मैं उस बुक को खुद के यूज के लिए कन्वर्ट करता हूं, खुद यूज करता हूं, तो ये काम, और डिसऑनेस्टली अगर मैं, अ, यूज करता हूं, डिसऑनेस्टली हो रहा है क्योंकि भाई अब मुझे जब पता है कि वो किताब मेरी नहीं है, किसी और की है, मैं उसे यूज करूंगा तो इससे रॉन्गफुल लॉस कॉज होगा उस व्यक्ति को जिसकी वो किताब है और मुझे रॉन्गफुल गेन कॉज होगा। So here I am committing criminal या डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन। ठीक, आपने जब प्रॉपर्टी मूव करी थी तब कोई डिसऑनेस्ट इंटेंशन नहीं था, लेटर ऑन you realise कि अगर आपका तभी मान लीजिए एक किताब किसी के बैग में रखी हुई है और आपका डिसऑनेस्ट इंटेंशन है उसे लेने का, आपने बैग से चुपके से किताब निकाली, घर ले आए, ये कौन सा ऑफेंस? थेफ्ट। लेकिन वहीं अगर गलती से इनोसेंटली वो पोजेशन ट्रांसफर हुई है, जो बुक थी वो आपके पास आ गई, एंड then you realise कि यार ये मेरी नहीं है, अब अगर आप उसको अप्रोप्रिएट करते हैं अपने यूजेज के लिए तो आप ऑफेंस कमिट करते हैं Criminal Misappropriation या डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन। ठीक, तो ये है आपका मिसअप्रोप्रिएशन। बाकी के इलस्ट्रेशन अभी फिलहाल मैं डिस्कस, अ, नहीं कर रहा हूं क्योंकि, अ, सिंपल सा है, जो आइडिया कन्वे करना था वो मेरे ख्याल हो गया है मिसअप्रोप्रिएशन से, अ, रिलेटेड। तो अब इसके बाद मैं आता हूं ब्रीच ऑफ ट्रस्ट की तरफ। कुछ एक दो इलस्ट्रेशन जरूर यहां पे मैं डिस्कस करूंगा जो थेफ्ट के साथ थोड़े से, अ, मिक्स हो जाते हैं कई बार, या कई बार उस डिस्टिंक्शन को समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। उन केसेस में, अ, जरूरी है कि ऐसे इलस्ट्रेशन अपन डिस्कस करें। जैसे अभी एक तो पहले मैंने आपसे एक सवाल जो पहले किया था at the beginning of the class, उसको समझिए पहले। एक मान लीजिए एक बुक आप इंटेंशनली चुराते हैं, एक किताब है जिसको चुराने का ही इंटेंशन है आपका, और विद that intention आप उस बुक को अपने घर ले आते हैं। अब बुक घर लाने का इंटेंशन था, बुक चुराने का इंटेंशन था, उसके अंदर 2000 का नोट है, आपको नहीं पता था। आपने प्रॉपर्टी मूव कर ली, घर भी ले आए अपने, फिर आपने जब बुक के पन्ने पलट के देखे तो उसमें एक 2000 का नोट निकला, आपने उस नोट को भी खर्च कर दिया। किताब के लिए तो थेफ्ट है क्योंकि शुरू से आपका डिसऑनेस्ट इंटेंशन है प्रॉपर्टी लेने का, तो थेफ्ट कमिट किया बुक के रिस्पेक्ट में। इस 2000 के नोट के रिस्पेक्ट में आपने कौन सा ऑफेंस कमिट किया? आप में से कई लोग मिसअप्रोप्रिएशन कह रहे हैं। जो लोग कह रहे हैं कि मिसअप्रोप्रिएशन है, उनसे एक और सवाल है मेरा। मान लीजिए बस में मैं ट्रैवल कर रहा हूं, सामने मेरे एक व्यक्ति ट्रैवल कर रहा है और उसके पास उसका बैग रखा हुआ है।
अगर मैं उस, उस और मैंने बैग देखा कि इसके पास एक बैग है, अब वो बैग चुराने के इंटेंशन से मैं वो बैग मूव करता हूँ, चोरी करके ले आता हूँ घर पे, उसके अंदर क्या है मुझे तो पता नहीं। अब उसके अंदर मैंने देखा बहुत महँगा लैपटॉप था, मोबाइल फोन था, कुछ कैश था, वो सब भी मैंने रख लिया। तो क्या आप ये कहेंगे कि मैंने थेफ्ट सिर्फ बैग के रिस्पेक्ट में किया और अंदर का जो कंटेंट है बैग का उसके रिस्पेक्ट में मिसअप्रोप्रिएशन किया मैंने? That's what you want to say? क्योंकि जब मैंने किताब वाला एग्जाम्पल दिया तो आपने कहा 2000 के नोट के लिए मिसअप्रोप्रिएशन है। ऑलराइट, तो यहाँ जब मैंने बैग चुराया किसी का, मुझे तो पता नहीं अंदर क्या है, मैं तो बैग चुरा रहा हूँ, तो क्या बाकी सारे कंटेंट के लिए मिसअप्रोप्रिएशन है, थेफ्ट नहीं है? What do you think? अच्छा, मान लीजिए कोई किसी का वॉलेट चुराता है, अब उस वॉलेट में पैसे हैं कि नहीं है क्या है पता नहीं, तो क्या थेफ्ट सिर्फ वॉलेट के लिए होता है, अंदर के कंटेंट के लिए नहीं? What do you think? तो भाई इसके लिए लॉ कहता है कि जब आप कोई चीज डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ मूव करते हैं तो उसके साथ जितनी चीजें मूव होती हैं हर चीज आपने डिसऑनेस्टली ही मूव करी है, विद डिसऑनेस्ट इंटेंशन ही मूव करी है, so it is theft in respect of everything. इस पे आपको, अ, जजमेंट्स मिल जाएँगे कई सारे। एक बात समझिए, लॉ ये कहता है कोई भी चीज जब आप डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ मूव करते हैं उसके साथ जितनी चीजें मूव हुई हैं at that point of time you have committed theft for everything. आपने किसी की गाड़ी चुरा ली, अब उस गाड़ी में कुछ भी हो सकता है, उसकी डिक्की में कुछ हो सकता है, डैशबोर्ड में पैसे रखे हो सकते हैं, कितने नट बोल्ट, क्या पता नहीं क्या क्या आया, जितना ही चीज उसमें आई है बेटा हर चीज के लिए थेफ्ट। मान लीजिए उस गाड़ी में आ, कुछ ज्वेलरी भी रखी थी गोल्ड की, आपने गाड़ी उड़ाई, साथ में ज्वेलरी भी आई, तो बोलोगे ज्वेलरी के लिए थेफ्ट नहीं है, मिसअप्रोप्रिएशन है। No, that's not correct, that's not correct. Alright, so जब भी आप डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ कोई चीज मूव कर रहे हैं उसके साथ जितनी चीज मूव हो रही है सबके लिए थेफ्ट है। लेकिन वो इलस्ट्रेशन जो मैंने आपको दिया जहाँ इनोसेंटली किताब आप ले आए, गलती से किसी और की बुक आप ले आए, उसमें 2000 का नोट निकला, आपने गायब कर दिया वो note, then it is criminal misappropriation only, then it is criminal misappropriation. लेकिन जहाँ शुरू से इंटेंशन चुराने का है, एक चीज आपने मूव करी है, उसके साथ जितनी चीज मूव हुई, for everything it is theft. I hope this is clear. Alright, चलिए इसके बाद एक और ऑफेंस जिसके बारे में हमें थोड़ी सी बात करनी है, दो we'll continue this discussion in tomorrow's class as well. Criminal breach of trust देखते हैं, 405।
अब जरा इस डेफिनेशन को पढ़ते हैं, इसके एसेंशियल समझने की कोशिश करते हैं, फिर कुछ और सवाल मेरे पास आपके लिए हैं उससे related. Whoever being in any manner entrusted with property or with any dominion over property dishonestly misappropriates or converts to his own use that property. अभी सिर्फ इतना पढ़िए ताकि अपन एक डिस्टिंक्शन ड्रॉ कर पाए थेफ्ट में, Criminal Misappropriation में और breach of, criminal breach of trust में। देखिए यहां पे क्या हो रहा है, whoever being in any manner entrusted with property or with any dominion over property. यहां पे प्रॉपर्टी खुद आपको इंट्रस्ट कर दी गई है। इंट्रस्ट से क्या समझते हैं? When the thing is given to you with trust, भरोसे के साथ आपको प्रॉपर्टी दे दी गई है। That's what entrustment is. या डोमिनियन ओवर इट, आपके कंट्रोल में दे दी गई है प्रॉपर्टी। यहां खुद ही प्रॉपर्टी आपको दे दी गई है, उसके बाद whoever being in any manner entrusted with property or with dominion over it dishonestly misappropriates or converts to his own use that property, तो he commits criminal breach of trust. एक प्रॉपर्टी आपको खुद दे दी गई है और आप अगर उसको मिसअप्रोप्रिएट करते हैं या खुद के यूज के लिए कन्वर्ट करते हैं तो आप कौन सा ऑफेंस कमिट करते हैं? आप यहां पे कमिट करते हैं Criminal Breach of Trust. अब देखिए थेफ्ट कब होगा? जब प्रॉपर्टी किसी और की पोजेशन में हो और वहां आप डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ बिना उस व्यक्ति के कंसेंट के प्रॉपर्टी मूव करेंगे तो थेफ्ट होगा। लेकिन अगर प्रॉपर्टी खुद आपको दे दी गई है, फिर आपने उसको डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट या कन्वर्ट कर लिया अपने यूज के लिए, तो वो होगा Criminal Breach of Trust. और अगर इन दोनों में से कुछ नहीं है, प्रॉपर्टी किसी तीसरे तरीके से ही आप तक पहुंची है, in that case it is criminal misappropriation. तो अब अगर इधर पे हमें इस चीज को समझें तो इसकी आगे भी डेफिनेशन एक बार रीड करके बस मैं बता दे रहा हूं, आज मैंने कहा पर्पस वो नहीं है। और dishonestly uses or disposes of that property in violation of any direction of law prescribing the mode in which such trust is to be discharged, or of any legal contract express or implied which he has made touching the discharge of such trust, or willfully suffers any other person so to do, commits criminal breach of trust. तो देखिए कहने का मतलब ये है, प्रॉपर्टी आपको इंटरेस्ट करी गई है, या तो आप खुद के यूज के लिए कन्वर्ट कर लीजिए या उसको मिसअप्रोप्रिएट कर लीजिए, या कोई और तरीके से उस प्रॉपर्टी को आप, अ, यूज कर लीजिए, या कुछ उसके साथ ऐसा कर दीजिए जो against the direction of law है, या फिर उस व्यक्ति के डायरेक्शन के अगेंस्ट है जिसने आपको वो प्रॉपर्टी दी है। दो इस पे we'll have a detailed discussion later on. अभी आप ब्रीच ऑफ ट्रस्ट में इतना समझिए कि यहां प्रॉपर्टी आपके पास आती, अ, खुद नहीं है, मतलब इधर उधर से नहीं आई है, उस व्यक्ति ने जिसकी प्रॉपर्टी उसने खुद आपको दी है। जब आपको कोई प्रॉपर्टी इंटरेस्ट करी गई है और आप उसे गायब करते हैं, मिसअप्रोप्रिएट करते हैं, खुद के यूज के लिए कन्वर्ट करते हैं, here you commit criminal breach of trust. तो अब देखिए अगर ये अगर Criminal Misappropriation है 403 कि आप प्रॉपर्टी मिसअप्रोप्रिएट कर रहे हैं। देखिए मिसअप्रोप्रिएट तो आप थेफ्ट में भी कर देंगे आगे चल के मूव करने के बाद, आप क्रिमिनल ब्रीच में तो कर ही रहे हैं, यहां तो क्लियरली वर्ड ही यूज्ड है डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट, तो है सब कुछ मिसअप्रोप्रिएशन ही। वो प्रॉपर्टी आप तक कैसे पहुंची, this is what makes the difference. अगर वो प्रॉपर्टी किसी की पोजेशन में थी ऑलरेडी और आपने डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ उसे मूव किया, फिर मिसअप्रोप्रिएट किया, मिसअप्रोप्रिएट करना लेटर स्टेज होगी, मूव करने पे ही आप लाइबल हो जाते हैं, लेकिन अगर आप वहां भी मिसअप्रोप्रिएट कर रहे हैं तो वहां पे क्या हो गया, आपका ऑफेंस थेफ्ट हो गया, जहां प्रॉपर्टी किसी की पोजेशन में थी। अब अगर एक दूसरे तरीके का मिसअप्रोप्रिएशन देखें जहां प्रॉपर्टी आपको इंट्रस्ट करी गई थी, ट्रस्ट के साथ दी गई थी, तो ये एक सेपरेट ऑफेंस होगा 405 में जिसे डिफाइन किया। जितना बचा जो कहीं नहीं आया वो आएगा Criminal Misappropriation में, वो आएगा 403 में। जो कहीं नहीं आया इनमें से वो आएगा 403 में। जहां प्रॉपर्टी आपको खुद दी गई है, आपने मिसअप्रोप्रिएट करी, that is breach of trust. Property किसी की पोजेशन में थी, आपने वहां से उठाई, थेफ्ट। इसके अलावा कैसे भी प्रॉपर्टी को आपने मिसअप्रोप्रिएट किया, सड़क पे पड़ी मिली, इनोसेंटली आपके पास आई, जैसे भी, अगर आपने उसको खुद के यूज के लिए कन्वर्ट किया या मिसअप्रोप्रिएट किया, then you commit an offence defined under 403, that is criminal misappropriation. I hope this is clear. आपने, मैंने आपसे क्लास के बिगिनिंग में एक सवाल किया था कि मैं अपना एक जैकेट एक ड्राई क्लीनर को ड्राई क्लीन होने के लिए देता हूं, अगर वो ड्राई क्लीनर वो जैकेट बेच देता है, कौन सा ऑफेंस कमिट किया उसने, बताइए। मैंने एक ड्राई क्लीनर को अपना जैकेट ड्राई क्लीन होने दिया, उसने वो जैकेट बेच दिया, तो उसने कौन सा ऑफेंस कमिट किया? Can anybody tell me that? Criminal breach of trust, correct correct, it is criminal breach of trust. अच्छा, यहां मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि अगर मैंने जैकेट ड्राई क्लीन होने दिया है और उस जैकेट के अंदर एक गोल्ड रिंग है जिसकी जानकारी मुझे भी या, याद नहीं था मुझे कि वो है, उस ड्राई क्लीनर ने जैकेट तो ड्राई क्लीन करके वापस कर दी, लेकिन वो रिंग गायब कर दी। उस रिंग के कंटेक्स्ट में कौन सा ऑफेंस, उस रिंग के कंटेक्स्ट में कौन सा ऑफेंस होगा? यस, Criminal Misappropriation 403, क्योंकि ये पोजेशन अपने आप उसके पास आई है, लेकिन मैंने इंटरेस्ट नहीं किया क्योंकि मैंने वो तो इंटरेस्ट नहीं करी थी, वो तो मुझे पता ही नहीं था कि उसमें, सो that can be और that may be misappropriation. चलिए, I hope the concept is clear about these things. I have a few more questions जो आपको खुद थोड़ा समझ के और दिमाग लगाना है, क्योंकि मैंने आपसे पहले एक सवाल किया था एक टिकट काउंटर वाला, एक ओल्ड लेडी, और इस पे काफी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि एक ओल्ड लेडी एक टिकट काउंटर पे लाइन में लगी हुई है और उसका नंबर आता उसके पहले कोई व्यक्ति वहाँ खड़ा हुआ है, ये ओल्ड लेडी अपने पैसे उसे दे देती है टिकट खरीदने के लिए और वो व्यक्ति इसके पैसे लेके भाग जाता है। ये कौन सा ऑफेंस है? अगर वो व्यक्ति इस ओल्ड लेडी के पैसे लेके भागता है तो कौन सा ऑफेंस होगा?